पिछले दो दिन पहले हमने अपने विभाग के में बैठक करी थी जो अगामी और ऐसी पहले लग रहा था कि नहीं साल में अच्छी बरफ जो है वो प्रदेश में और प्रदेश की राजधादी में पड़ेगी मगर अभी इस तरीके का अगले आठ दस दिन का कोई भी स्नो सीजन का मेटेरियोलजिकल सभवे के माध्यम से कारी आपको प्राप्ट हो सके इसकी जो एक चार एक एक दोहजार चौवीस को इसकी हमने बैठक जो है सभी जोनल चीफ इंजिनियर्स के साथ सभी एसी इसके साथ जो है वो प्रिपेडनेस ऑफ दे डिपार्टमेंट फॉर विंटर स्नो सीजन आगामी जैसे मैंने कहा उसके लिए करी है और इसमें जितने भी हमारी डिपार्टमेंटल मशीनरी है जितने भी क्रिटिकल पॉइंट्स है प्रदेश के अंदर खास करके जैसा मैंने कहा जो हायर पॉइंट्स है जन्जातिय क्षेत्र है वहां पर इमेजेटली उसमें रेस्टोरेशन और कनेक्टिविटी के लिए अड़ा है चाहे उन्ना है चाहे हमीरपूर है वहां पर जो मशीन अवेलेबल थी जैसीबीज है या पोकलेंज है उनको भी हमने टेंपररिली अगले दो महीने के लिए वहां से शिफ्ट करके हायर एरियाज में बेजने का निरने जो है वो सरकार ने हमारे म्लेंग इसे निपटने के लिए हमने कम से कम हाइरे जो है वो मशीन्स की हमने करी है और जबंझे धाला मशीन्स हमने लोर अरिया से डिपार्टमेंट की मशीन Dusko गया है और मैं आपको यह पताना चाहूंगा कि हमने नई मशीन्रियां भी ली है डिपार्टमेंट हैज परचेज 14 नंबर ऑफ बैक हो एक्सकोवेटर्स थी नंबर स्किट्स टियर आया है जिसमें 15 साल की वजा से साई गाडियां जो है वो उनको यूज करने के देश में जित दी गई है और 27 करोड की लागत से 104 मशीनरी की खरीद अभी प्रक्रिया में है जिसमें JCBs है पोकलें में अंडर माई लीडर्शिप इंदे डिपार्टमेंट जो हमारी अट अग्लांस जो हमारी अचीवमेंट्स रही है डिपार्टमेंट की वो भी मैं आपके सामने रखना चाहूंगा PMJ4 सडको में लगबग 2700 करोड रुपए है पिछले एक साल में मेरे डिपार्टमेंट को जो है वो केंडस और इस महीने यानि जन्वरी के एंड तक ये अवार्ड होने शुरू हो जाएंगे तो मार्च के महीने में इसका इसका काम जो है पूरे प्रदेश के अ जो है वो हमारे डिपार्टमेंट को केंडस सरकार से मिला है मैंने विधानसवा के अंदर भी उसके लिए केंडस सरकार का धन्यवाद किया है और आज मीडिया के माद्यम से भी ओन रिकॉर्ड इसके लिए मैं केंडस सरकार का धन्यवाद कर रहा हूँ नबाड जो हमारी विधायक प्रात्मिक्ता है उसमें भी पिछले एक साल के अंदर हमारे ही सरकार में हमारे कारिकाल में 708 करोड रुपे की लागत से 109 योजनाएं प्रदेश के अंदर सुख्रित हुई इनका टेंडरिंग प्रोसेस लगबख सबका कंप्लीट हो चुका है कई अवार्ड भी हो चुकी है और इनका कारिय भी प्रदेश के अंदर 708 करोड रुपे की लागत से जो हमारे 109 योजनाएं प्रदेश के अंदर है उसका काम भी चला हुआ है CRF के मादियम से हमको 295 करोड जो है वो पांच योजनाओं के लिए चाहे वो ब्रिजेज है चाहे वो सडक है उसके लिए एक साल के अंदर 295 करोड रुपे मिला है उसका कारिय भी प्रदेश के अंदर अलग-अलग उस पे जो है वो चला हुआ है और उसकी अगर आप डिट वैली ब्रिजेज वैली ब्रिजेज जो है वो 12 हमने खरीदे हैं और आपने देखा कि ये जब डिजास्टर के समय में कितने जो है लाबकारी सिध होए चाहे वो ठ्योक का वैली ब्रिज था जो रिकॉर्ड समय में हमने 8 दिन के अंदर इंस्टॉल करवाया वैसे ही जो हमार कुलू में सेंज घाटी है जहां का मैंने खुद दोरा किया अभी वहां पे दो ब्रिजेज हमने उनका लोकारपन किया जिससे पूरी आपकी जो सेंज घाटी है आपके बंजार में वो पूरी तरीके से कट गई थी और इन ब्रिजेज की वज़ा से वापिस वहां पे यताय जो है वो रेस्टोर हुई है तो ऐसे बारा वैली ब्रिजेज हमने 18 क्रोड रुपए की लागत से ख्रीदे हैं और इनको हमने जो है दो जगाओं पर जो हमारे मेकैनिकल डिविजन्स है वहां पर हमने इनको स्टोर किया है जहां पर भी आविशक्ता होगी इन टाइम्स टू क कम डिजास्टर के रूप में तो वहां पर इनको हम डिप्लॉय जो है वो किया जाएगा मशीनरी के बारे में मैं कैई चुका हूं और हाली में हाली में आई आपदा के कारण जो है 18 वैली ब्रिजेज और 27 जूले जो है वो हमारे अलग अलग जगाओं के उपर लगाए गए है लगबक 750 किलो मीटर नई सडके जैसे मैंने कहा 920 किलो मीटर क्रॉस ड्रेनेज